मैंने जैसा कहा आपको कि एनलाइटेंड का जो फिफ्थ एडिशन है, ठीक है ना, और ये डिजिटल वर्ल्ड के बारे में बात किया जा रहा है। और मैंने आपको बताया इस टॉपिक को जब स्टार्ट कर रहा हूँ तभी मैंने बताया कि द हिंदू ने जो है इस न्यूज़ को कवर किया हुआ है। Future of education in the digital age, what will education be like in the digital age, this was the focus of the enlightened conference that took place in Spain recently. तो मैंने कहा कि स्पेन में जो है हुआ है और 2018 में जो है इसकी शुरुआत हुई है। अब ये जो शुरुआत हुई है, ये यो आपका जो कॉन्फ्रेंस शुरुआत हुआ है 2018, जिसमें कि डिजिटल युग में शिक्षा का भविष्य क्या होगा, इसके ऊपर जो ये, अ, पूरा, अ, ये कॉन्फ्रेंस जो शुरुआत हुआ है, ठीक है ना। अब इस पर शिक्षा को लेकर ही जो है वो क्या हो रहा था, आपका प्रश्न हो रहा था, शिक्षा के क्षेत्र में कैसे कार्य करना है इसको लेकर ही प्रश्न हो रहा था। और शिक्षा यानी कि education, education के साथ साथ टेक्नोलॉजी और टेक्नोलॉजी के साथ साथ इनोवेशन, ठीक है ना, तीन चीज़ों पर ध्यान रखिएगा। सबसे पहला क्या था, education. जो पूरा डिस्कशन जो हुआ था किस पर था, education यानी कि शिक्षा। education के साथ साथ किस पर बात हो रही थी, तो टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी का मतलब प्रौद्योगिकी या तकनीकी, ठीक है ना। एंड थर्ड वन इज, और तीसरा जो है इनोवेशन के बारे में बात हो रही थी, नवाचार, यानी कि नई चीजें क्या आ रही हैं। तो ये तीन आपके जो मुख्य बिंदु थे, इन तीन मुख्य बिंदुओं पे जो है वो क्या हो रहा था, ये पूरा का पूरा कॉन्फ्रेंस जो है वो आपका चर्चा कर रहा था। इन तीन मुख्य बिंदुओं पर ये पूरा का पूरा कॉन्फ्रेंस जो है वो था और इन तीन मुख्य बिंदुओं पे बात कर रहा था। और इन तीन मुख्य बिंदुओं को ही लेकर जो है इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो इसकी शुरुआत जो है वो 2018 में हुई थी। नोट डाउन करते रहिएगा साथ में आप लोग। अब इस साल ये जो कॉन्फ्रेंस चल रहा था, आप लोगों को पता ही है कि स्पेन में चल रहा था और स्पेन में ये फिफ्थ एडिशन था, पांचवा संस्करण था। और इसको अगर हम बात करें तो इस आयोजन को एक फाउंडेशन है दोस्तों, जिस फाउंडेशन का नाम है ला कैक्सा। क्या नाम है इस फाउंडेशन का? नाम है ला कैक्सा, याद रखिएगा, ला कैक्सा। तो ला कैक्सा फाउंडेशन जो है वो क्या करता है, ये फाउंडेशन जो है वो इस आयोजन को समर्थन देता है। तो कुल मिलाकर ये कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो this, uh, conference was held by La Caixa, ठीक है ना। और ला कैक्सा क्या है, एक फाउंडेशन है जो कि क्या करता है, इसको समर्थन देता है इस का आयोजन करने में, ठीक है ना। तो ये अगर हम बात करें तो ये हम देख रहे हैं अब 2022 यानी कि जो स्पेन में एनलाइटेंड करके ये जो कॉन्फ्रेंस हुआ, इस कॉन्फ्रेंस में जो है कुछ सब्जेक्ट्स थे, कुछ विषय थे जिसके ऊपर चर्चा करनी थी। क्या सब्जेक्ट थे? तो सब्जेक्ट ये था कि प्रेजेंट सिनेरियो में अगर हम बात करें, वर्तमान समय की अगर हम बात करें, वर्तमान, अ, अगर हम, अ, जिस प्रकार से वर्तमान युग है उसमें अगर हम बात करें तो आज यानी कि प्रेजेंट की बात कर रहे हैं और आने वाला कल, इस पे अगर हम बात कर रहे हैं तो बात ये हो रही है कि भैया डिजिटल कौशल को किस प्रकार से बढ़ाया जाए। बात समझ में आ रही है आप लोग को? क्या बात हुई कि डिजिटल कौशल को जो है वो किस प्रकार से बढ़ाया जाए। और इसके अलावा जो क्लासेस है, इनको भी किस प्रकार से किया जाए, यानी कि बच्चों तक इसके शिक्षा को कैसे पहुंचाया जाए, और शिक्षा को अगर पहुंचाया जाए तो ये भी ध्यान रखा जाए कि जो एक विसंगति हमें देखने को मिलती है, किस प्रकार की विसंगति। दोस्तों कोविड के समय आपने देखा था, थोड़ा सा अगर हम पीछे चलें तो कोविड के समय में सभी सेक्टर जो है प्रभावित थे, और सभी सेक्टर जो प्रभावित थे उसमें एक सेक्टर ये भी था आपका, कौन सा? एक सेक्टर था आपका शिक्षा का सेक्टर। स्कूलें बंद थीं, कॉलेज बंद थे, बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे थे, और उसी समय ऑनलाइन शिक्षा का पदार्पण हुआ। लेकिन ऑनलाइन शिक्षा का जब पदार्पण हुआ तो एक प्रश्न मेरा आपसे है, क्या ऑनलाइन शिक्षा का लाभ सभी लोगों को मिल पा रहा था, या ऑनलाइन शिक्षा का लाभ मिलने में एक विसंगति थी, एक असमानता थी? क्या विसंगति थी, क्या असमानता थी कि जो पैसे वाले लोग थे, जिनके पास जो इजीली अफोर्ड कर सकते थे, वो शिक्षा को अफोर्ड कर रहे थे, उनके पास, ठीक है ना, वो क्या कर सकते हैं, वो दृष्टि क्या कर सकते, क्या है कौन है ना। एक बार अपने सारे मित्रों को जो है वो मैसेज भी कर दीजिए, क्लासेस जो है लाइव है, चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। हाँ, तो मैं क्या कह रहा था, मैं ये कह रहा था कि जिनके पास पैसे थे वो क्या कर रहे हैं, जिनके पास पैसे थे वो इसका लाभ उठा रहे हैं, और जिनके पास पैसे नहीं है वो शिक्षा नहीं ले पा रहे हैं। तो असमानता थी, इन असमानताओं के ऊपर भी बात हो रहा है। और नवाचार के माध्यम से किस प्रकार से हम समावेशित करें, यानी कि नवाचार इनोवेशन जो हो रहा है उस इनोवेशन के माध्यम से किस प्रकार से शिक्षा को जो है वो लोगों तक पहुंचाएँ, इस पर भी जो है फोकस किया। तो जब मैंने कहा तो पूरा का पूरा जो डिस्कशन हुआ वो डिस्कशन यही हुआ कि भाई आप डिजिटल युग में जा तो रहे हैं, लेकिन डिजिटल युग में आप जा रहे हैं तो क्या पूरा विश्व जो है वो एक ही हिसाब से है? क्या विश्व में सारे के सारे समुदाय एक ही बराबर है? नहीं। अगर विश्व के समुदाय को छोड़िए, विश्व के समुदाय को आप नहीं समझ पा रहे हैं, आप भारत के समुदाय को देखिए, क्या भारत में सभी एक ही वर्ग के हैं? नहीं है। आर्थिक रूप से अगर हम बात करें, कुछ बहुत पैसे वाले हैं और कुछ ऐसे भी हैं जो कि दो समय का रोटी का भी इंतजाम कर लें तो उसके लिए जो है वो बहुत बड़ी बात है, है कि नहीं? तो समाज में हम क्या देख रहे हैं, समाज में जब हम समुदायों के बारे में बात कर रहे हैं तो हमारे समाज में बहुत सारे अविकसित समुदाय भी हैं, और उन अविकसित समुदाय को आपको क्या करना होगा, डिजिटलीकरण करना होगा। डिजिटलीकरण की आवश्यकता को जो है वो पूरा करने के क्षेत्र में काम करना होगा, ठीक है ना। तो वो कैसे कर सकते हैं, तो युवा पीढ़ी को जो है वो सशक्त बनाया जाए, अच्छा, एक चीज़ हमने और भी देखा था, क्या देखा था इस डिजिटल युग में? इस डिजिटल युग में एक चीज़ और भी हमने ये देखा था कि मास्टर साहब लोग जो थे, है ना, स्कूल में जो भी टीचर्स थे, तो स्कूल में जो टीचर्स थे उनके बारे में जब हम लोगों ने बात किया तो या आपने देखा होगा तो बहुत सारे जैसे कि टीचर्स जो थे, क्योंकि टेक्नोलॉजी का बहुत सारा ज्ञान नहीं था, तो डिजिटल शिक्षा देने में या ऑनलाइन शिक्षा देने में अपने आप को असहज महसूस कर रहे थे, कंफर्टेबल नहीं थे। बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं जहां बच्चों को लैपटॉप चलाना, कंप्यूटर चलाना, मोबाइल चलाना, ये सब नहीं सिखाया जाता है, कंप्यूटर की शिक्षा ही नहीं है। तो फोकस ये किया जा रहा है कि युवा शक्ति को क्या किया जाए कि डिजिटल क्षेत्र में जो है सशक्त बनाया जाए, और डिजिटल सेक्टर में जब सशक्त बनाया जाएगा तो असमानता जो हमें समाज में देखने को मिल रही है, जो अविकसित समाज या अविकसित समुदाय और विकसित समुदाय, इनके बीच में जो असमानता देखने को मिल रही है, इन असमानता को जो है वो समय के साथ साथ जो है वो हम समाप्त कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इसके लिए आप देखिए कि समय के साथ साथ देखिए आप धीरे धीरे जो है वो काम की जा रही है। स्टार्टअप्स जो है यूज हुआ, शुरुआत हुआ, और आपने देखा कि कई सारे एडुटेक कंपनियां जो हैं वो ऑनलाइन के क्षेत्र में उभरी, ऑनलाइन के क्षेत्र में आई। कई सारी कंपनियां आप देख रहे हैं जिस पे कि क्लासेस जो है वो आपको देखने को मिल रही हैं। और इकोसिस्टम एक ऐसा तैयार हुआ स्टार्टअप्स के माध्यम से जिससे कि डिजिटल शिक्षा के बारे में लोगों के को जो है वो जानकारी मिली, है ना। लोग जो है वो डिजिटल शिक्षा के बारे में जाने और देश के किसी भी कोने में बैठकर देश के किसी भी कोने के टीचर से पढ़ सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि आपको मुखर्जी नगर जाने में आप सक्षम नहीं हैं तो आपको लगता है कि मुखर्जी नगर जो है वो आपके घर आ जाए। आप प्रयागराज जाने में सक्षम नहीं है तो आपको लगता है प्रयागराज ही आपके घर में आ जाए, है ना, और आपके घर में ही पढ़ें। तो ये कुल मिलाकर जो स्टार्टअप इकोसिस्टम्स, और स्टार्टअप इकोसिस्टम कहाँ, डिजिटल युग की अगर हम बात करें तो स्पेशली हम शिक्षा के क्षेत्र में हम बात कर रहे हैं, तो एक नई पहचान जो है वो बनी है। अब भारत में भी अगर हम बात करें तो भारत में डिजिटल शिक्षा के क्षेत्र में आप देखें elements of safe digital education क्या-क्या आपको देखने को मिल रहा है। तो भारत के संदर्भ में अगर हम बात करें और ऐसे ही अगर हम digital education के बारे में बात करें तो डिजिटल सिटीजन आइडेंटिटी बनी, ठीक है ना। दूसरा स्क्रीन टाइम मैनेजमेंट होना हुआ, साइबर बुलिंग मैनेजमेंट सिखाया गया, साइबर सिक्योरिटी मैनेजमेंट सिखाया गया, digital empathy, digital footprint management, critical thinking, privacy management, ये काफ़ी सारे सेक्टर्स थे जिसमें कि अगर किसी भी नागरिक को जो है वो digital education देना है तो digital education देने का मतलब क्या है, तो डिजिटल साक्षरता या digital education की मतलब ये है कि किसी भी तकनीक को कैसे उपयोग करना है उसके बारे में उसको सिखाना है, उसको जानकारी देना है कि आप किसी भी तकनीक का प्रयोग किस प्रकार से कर सकते हैं। और किसी भी तकनीक का प्रयोग जब सिखाना है, जब सिखाने की बात हो रही है, जब लर्निंग प्रोसेस के बारे में बात हो रही है, तो हमारा उद्देश्य क्या है कि कोई भी छात्र देश के किसी भी कोने में बैठा हो, कोई भी छात्र देश के किसी भी समुदाय का हो, चाहे वो समुदाय विकसित हो, अविकसित हो या विकासशील के प्रोसेस में हो, उन सभी को जो है वो ज्ञान की पहुंच जो है वो सुलभ कराना है। यानी कि सर्व समाज के लिए ज्ञान जो है वो क्या किया जाए कि बहुत ही आसानी से, बहुत ही आसान तरीकों से उनको उपलब्ध कराया जाए। और भारत में डिजिटल शिक्षा को लेकर बात यह कही जा रही है कि भारत में जो डिजिटल शिक्षा का ही जो है वो भविष्य माना जा रहा है। माना जा रहा है कि आने वाला भविष्य जो है वो डिजिटलीकरण का है। शिक्षा जो है वो क्या है, शिक्षा जो है वो ऑनलाइन की तरफ जो है वो मूव कर रही है, है ना। अब डिजिटल शिक्षा में जो तेजी से विकास हो रहा है इसको देखकर आप जानते हो कि इस गवर्नमेंट में जो है एक 2020 में एक पॉलिसी बनाई थी, जिस पॉलिसी को हम एनईपी कहते हैं, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कहते हैं। 2020 में ये पॉलिसी, इसके बारे में हम बात करें, है ना। तो यानी कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाई थी और इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति का अगर हम बात करें तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति का जो मुख्य उद्देश्य था वो मुख्य उद्देश्य यही था कि सभी तक जो है वो क्या किया जाए, डिजिटलीकरण के साथ साथ जो है वो टेक्नोलॉजी का इस प्रकार से उपयोग किया जाए कि सभी को जो है वो सर्वज्ञान सुलभ हो जाए। लेकिन हाल में शिक्षा मंत्रालय के द्वारा लोकसभा में एक बात कही गई, और बात क्या कही गई कि हाल में शिक्षा मंत्रालय के द्वारा लोकसभा में जब पूरी बात कही गई किस पे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लाने के बाद जब डिजिटलीकरण के बारे में बात की गई तो कहा गया कि भारत में कम से कम 10 राज्य ऐसे हैं जहां 10% से भी कम स्कूल जो है वो आईसीटी उपकरण या डिजिटल उपकरण से लैस हैं। भारत के 10 राज्य जहां 10% से भी कम, यानी कि अभी भी हम एक तरह से न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में बात तो कर रहे हैं और न्यू एजुकेशन पॉलिसी में हम डिजिटल शिक्षा के बारे में बात तो कर रहे हैं, लेकिन डिजिटल शिक्षा के बारे में बात करने के साथ-साथ हम क्या देख रहे हैं, डिजिटल शिक्षा के क्रम में अगर हम बात करने के साथ-साथ ये भी देख रहे हैं कि हम अभी भी भारत के कई सारे स्कूलों को ऐसे देख रहे हैं जहां भी अभी भी जो है, और कम से कम 10 राज्य ऐसे हैं, ठीक है, जहां अभी भी जो है वो डिजिटल शिक्षा जो है नहीं मिल पा रही है, ठीक है। जैसे कि ये आपकी स्क्रीन पर देखिए, ये आपको राज्य नजर आ रहे हैं और जो राज्य आपको, अ, इस कलर में नजर आ रहे हैं ना, हल्के स्काई ब्लू कलर में आपको जो नजर आ रहे हैं, इसको देखिए, ये वो राज्य हैं जहां अभी भी जो है वो आपका सूचना और प्रौद्योगिकी के जो संचार प्रौद्योगिकी जो भी उपकरण है, जो भी डिजिटल उपकरण है, उसका प्रयोग नहीं किया जा रहा है, ठीक है ना। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर कहीं किया जा रहा है तो आप देख रहे होंगे कि जो राज्य आपको, अ, इस वॉयलेट कलर में नजर आ रहे हैं, है ना, यहाँ हम क्या देख रहे हैं कि सबसे ज़्यादा जो है इसका प्रयोग किया गया है। तो कुल मिलाकर हम देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो 10% से कम में उत्तर प्रदेश का आप देखिए, गुजरात का देखिए, मध्य प्रदेश देखिए, महाराष्ट्र देखिए, बिहार देखिए, अरुणाचल प्रदेश देखिए, नागालैंड, मेघालय, झारखंड, आंध्र प्रदेश, ये ऐसे 10 राज्य हैं जिन 10 राज्य में आज भी 10% तक के स्कूल जो हैं उनको डिजिटल शिक्षा से जो है वो लैस नहीं किया गया है। ये भी आपको जानना है। तो इसके लिए हुआ कि क्या करें, आईसीटी उपकरणों का उपयोग करें। तो आईसीटी उपकरण आपको क्या देखने को मिल रहा है, तो ये आईसीटी उपकरण है, जैसे कि आप देखते हो ना, जब आप क्रोम का यूज करते हो, फेसबुक का यूज करते हो, फायरफॉक्स का यूज करते हो, गूगल डॉक्यूमेंट्स का यूज करते हो। तो कुल मिलाकर ये कहा जा रहा है कि देखिए आईसीटी उपकरणों का जो है हमें क्या करना होगा, उपयोग करना होगा, और शिक्षा के साथ-साथ लोगों के अंदर जो है वो सीखने की प्रवृत्ति को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा ईजाद करना होगा, बढ़ावा देना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो सीखने के प्रति जो है उनके अंदर ललक पैदा करना होगा। और ललक कैसे पैदा करोगे आप? इस किसी भी अगर आईसीटी उपकरण का उपयोग करना चाहते हो तो उसके लिए वो उपकरण वहाँ मौजूद तो होना चाहिए, वो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर तो आपको बनाना ही होगा ना। वहाँ प्रिंटर रखना होगा, आपको कंप्यूटर रखना होगा, लैपटॉप रखना होगा, टैब देना होगा, लोगों को गूगल मीट के माध्यम से समझाना होगा, ठीक है, सॉफ्टवेयर टूल्स जो है उनको देने होंगे। तो इन्हीं सारी चीज़ों के माध्यम से तो आप करना होगा। तो भारत में अगर हम बात करें तो केंद्र सरकार की पहल तो है ही, लेकिन राज्य सरकारों ने भी अपने अपने हिसाब से काम किया है। जैसे कि अगर हम बात करें केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का, तो चंडीगढ़ ने वीडियो वॉल चंडीगढ़ के नाम से एक योजना शुरू की गई, जिसमें कि तीन सीनियर सेकेंडरी जो स्कूल हैं उनके वीडियो वॉल लगाई गई यूनियन टेरिटरी आपका चंडीगढ़ में, जिसमें कि माध्यमिक और वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालयों में को जो है वो क्या किया गया, टेक्नोलॉजी के माध्यम से जोड़ने की कोशिश की गई, एलसीडी प्रोजेक्टर लगाए गए जहां उनको पढ़ाने के क्षेत्र में काम किया जा रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ में एक योजना चली जिसको कि हम मोटर स्कूल योजना के नाम से जानते हैं, जिसमें मोटर स्कूल योजना में क्या है तो आमने सामने से सीखने का कार्यक्रम प्रदान करने की जो है ये योजना शुरू की गई। इसके अलावा गुजरात ने एक योजना शुरू की जिसको कि मोबाइल लर्निंग वैन के नाम से हम जानते हैं। अब गुजरात सरकार की ये योजना जो थी वो क्या थी कि सक्रिय शिक्षा ऐसे प्रदान किया जाए या सक्रिय शिक्षा तक छात्रों की पहुंच ऐसे किया जाए कि आपको मोबाइल लर्निंग वैन में ही जो है वो आपको कंप्यूटर लैब और ये सारा चीज़, और वो आपका वैन जो है घूम रहा है और घूमते घूमते लोगों को जो है उसके शिक्षा के बारे में ज्ञान दे रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो केरल सरकार की योजना थी, जिस केरल सरकार की योजना में ये था कि जो भी आपके सीनियर students हैं या जो students वहाँ से पास हो चुके हैं, एलुमनीज जिसको कहते हैं, तो एलुमनीज जो है वो क्या करेंगे कि उनके द्वारा समाज में या उनके द्वारा वो जिस स्कूल या जिस विद्यालय में हैं वो उनको क्या करें, हेल्प करें, ठीक है, किसके लिए, डिजिटल शिक्षा के क्षेत्र में काम करने के लिए। तो ये सारा जो योजना बनाया गया। इसके अलावा तेलंगाना सरकार ने जो है वो भी एक योजना बनाई और उसने जो है चैट आधारित जो है, ठीक है, मूल्यांकन की या चैट आधारित लर्निंग की, है ना, एवोल्यूशन एंड लर्निंग का प्रोसेस शुरू करने के लिए काम किया। अब भारत में अगर शिक्षा शिक्षा की अगर हम बात करें तो भारत में हमने क्या देखा कि भारत में शिक्षा में एक बहुत बड़ा डिजिटल गैप हमें देखने को मिलता है। डिजिटल गैप, जैसे कि इस मैप को अगर आप देख रहे होंगे तो इस मैप के माध्यम से आपने क्या देखा, आपको भारत के दस राज्य नजर आ रहे हैं। जिस दस राज्य की अगर हम बात करें तो दस राज्य में जो अभी भी हम वहाँ के विद्यालय को देख रहे हैं कि वो सूचना और प्रौद्योगिकी से लैस नहीं है। यानी कि भारत का अभी भी अगर हम बहुत सारा बड़ा जनसंख्या या बहुत बड़ा अगर हम जनसांख्यिकी या डेमोग्राफिक एरिया अगर हम बात करें तो वहाँ तक अभी भी डिजिटल शिक्षा की जो है पहुँच नहीं हुई है। और बेसिक जो आपका एक इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, जिसके ऊपर अभी थोड़ी देर पहले मैंने बात किया कि वहाँ लैपटॉप होने चाहिए, वहाँ कंप्यूटर्स होने चाहिए, वहाँ टैब होने चाहिए, वहाँ मोबाइल होना चाहिए, वहाँ इंटरनेट की सुविधा होनी चाहिए, ठीक है, तो उसको बढ़ावे जाने की आवश्यकता है। और भारत के अलावा अगर हम बात करें तो विश्व के अन्य देशों की अगर हम बात करें, मान लीजिए कोई विकसित देश है, कोई विकासशील देश है, तो विकसित देश हो, विकासशील देश हो, तो वहाँ शहर भी होंगे, वहाँ गांव भी होंगे, शहरी आबादी भी होंगी, ग्रामीण आबादी भी होंगी। तो गांव, शहर, ग्रामीण आबादी, शहरी आबादी, हर जगह युवाओं और शिक्षित व्यक्ति भी होंगे तो वहाँ कम शिक्षित व्यक्ति भी होंगे, वृद्ध भी होंगे, पुरुष भी होंगे, महिला भी होंगे, सबके बीच में जो शिक्षा का गैप है उस शिक्षा के गैप को भरने की आवश्यकता है। चुनौतियाँ क्या हैं? चुनौतियाँ सबसे बड़ी, अगर आप डिजिटल शिक्षा के बारे में बात करते हैं तो सबसे बड़ी चुनौती क्या है? इंटरनेट की सुविधा। तो अपर्याप्त इंटरनेट की सुविधा, अगर इंटरनेट हो गया, जैसे कि आपके हाथ में कहेगा सर नहीं इंटरनेट तो है, हमारे मोबाइल में इंटरनेट तो है, अच्छा कौन सा रिचार्ज कराते हो भैया? फोर जी सर, अब फाइव जी आने वाला है। स्पीड कितना है सर? स्पीड तो टू जी वाला है, है ना। अच्छा, तो इसका मतलब इंटरनेट की जो गति है वो बहुत धीमी है, ठीक है। दूसरा, शिक्षकों को, आज भी जो शिक्षक हैं, हम क्या देख रहे हैं, सबसे बड़ी चुनौतियाँ क्या है? आज भी स्कूल में आप जाओगे तो मैक्सिमम शिक्षक जो है वो पुराने ढर्रे पे चल रहे हैं, पुरानी शिक्षा नीति या पुरानी जो पढ़ाने के जो तरीके हैं उसके हिसाब से चल रहे हैं। तो शिक्षकों को जो है वो क्या है, प्रशिक्षण देना पड़ेगा कि आप नए समय पर जो है वो किस प्रकार से शिक्षा को लेकर आप उतरें, जिससे कि बच्चों को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा आप जागरूक करें। यानी कि शिक्षक को प्रशिक्षण का अभाव हमें देखने को मिल रहा है, है ना। इसके अलावा अगर हम बात करें तो देखो दोस्तों, विद्यालय क्या होता है, स्कूल क्या होता है। विद्यालय में केवल छात्र शिक्षा ग्रहण करने के लिए नहीं जा रहे हैं, बल्कि विद्यालय में छात्र जब पहुंचता है तो वहां जीवन को कैसे जीना है, व्यवहार में कैसे जीना है, किसके साथ कैसे उठना है, किसके साथ कैसे बैठना है, किसके साथ कैसे बात करनी है, अपने बातों को, अपने विचारों को किसी के समक्ष कैसे रखना है, कैसे नहीं रखना, क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है, समाज में कैसे रहना है, और जो चीज़ हम पढ़ रहे हैं अपनी किताबों में उसको व्यवहार में कैसे लेकर आना है। विद्यालय तो यही होता है ना। तो दिक्कत क्या है कि छात्रों को जो भी पढ़ाया जा रहा है उसको अपने व्यवहार में कैसे प्रयोग करना है, ये बातें नहीं बताई जा रही। इसके अलावा इसके अलावा ये है कि जो भी स्कूल है उस स्कूल में हम क्या देख रहे हैं तो क्लासरूम, अध्ययन कक्ष का अभाव है, टेक्नोलॉजी का अभाव है, सामाजिक असमानता हम देख रहे हैं। अभी भी कई सारे मुद्दे आ जाते हैं, जैसे कभी राजस्थान का कोई मुद्दा आया कि जाति है जाति नहीं, है ना, जाति मतलब कास्ट की हम बात कर रहे हैं। तो हम क्या देख रहे हैं कि अभी भी समाज में असमानता है, महिलाओं को पुरुषों के साथ, बच्चे मतलब लड़का लड़की असमानता हमें देखने को मिलता है, या जाति के हिसाब से हम देखेंगे कि उच्च जाति के लोग जो है निम्न जाति के साथ या निम्न जाति के लोग उच्च जाति के साथ नहीं बैठ सकते हैं, ठीक है। आर्थिक रूप से जो संपन्न है, देखिए जब आप सामाजिक भेद, जब सामाजिक अगर आप पायदान को अगर रखोगे तो सामाजिक पायदान केवल जाति और धर्म के आधार पर नहीं होता, आर्थिक रूप से भी है। जो पैसा वाला है उसका एक लेवल अलग है, जो थोड़ा सा गरीब है उसका एक लेवल अलग है, साथ में बैठ के नहीं पढ़ सकते हैं। तो education भी, तो बहुत सारे जो चीज़ें ऐसी हैं जो कि चुनौतियां हैं, किसके पास, सरकार के पास, जिन चुनौतियों से निपटना बड़ा मुश्किल है।
लेकिन सरकार ने इसको रोक के लिए क्या किया है? सरकार ने अपने स्तर पर जो है वो योजनाएं लाई हैं, जैसे प्रधानमंत्री ई विद्या योजना है, स्वयं प्रभा टीवी चैनल शुरू किया गया है, स्वयं पोर्टल शुरू किया गया है, इसके अलावा दीक्षा प्रोग्राम है, ठीक है, इसके अलावा और भी जैसे नीट 3.0 प्रोग्राम है, है ना, सीबीएसई ने पॉडकास्ट शिक्षा वाणी शुरू किया है, ठीक है, मनोदर्पण प्रोग्राम है, ऐसे करके कई सारे प्रोग्राम जो है वो शुरू किए गए हैं। किस लिए? सरकार के द्वारा, कि गरीब से गरीब तबके तक भी हम शिक्षा को जो है वो पहुंचा सकें। जो सामाजिक असमानता है, जो आर्थिक रूप से जो असमानता है, उन असमानताओं को जो है वो हम किनारे करें, जो भी हमारे सामने चुनौतियां हैं उन चुनौतियों को समाप्त करें। टीचर्स को भी जो है हम क्या करें, ट्रेनिंग दें। और टीचर्स को जब हम ट्रेनिंग देंगे तभी तो टीचर जो है वो बेहतर शिक्षा, समय के साथ साथ जो शिक्षा की आवश्यकता है उसको पूरा करेगा, ठीक है। तो ये पहला टॉपिक रहा दोस्तों, कैसा लगा जरूर बताइएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। ये पहला टॉपिक आप सभी के सामने रहा।